हेलो गाइस, आज की वीडियो में काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग कार मैं खरीद के लेके आ चुका हूं। ये है LandRover defender. Actual में ये 2 in 1 model है। आप इसको स्केल मॉडल भी बोल सकते हो और आरसी मॉडल भी बोल सकते हो। स्केल मॉडल की जो कार्स होती है वो बहुत ज्यादा भारी भरकम होती है क्योंकि कंप्लीटली मेटल की बनी होती है और इसके अंदर डिटेलिंग भी काफी सही दी गई है। दिखने में कंप्लीटली एक रियल LandRover defender जैसी दिखाई दे रही है। 4x4 भी इसके अंदर दिया गया है। तो आज कंप्लीट इसकी फीचर्स चेक करेंगे और इसको चला के भी देखेंगे और साथ में इसकी फाइट भी कराएंगे बहुत सारी कार्स के साथ। मेरे पास बहुत सारे आरसी मॉडल्स है और स्केल मॉडल भी है। ये भी एक जिमनी का आरसी मॉडल भी आप इसे बोल सकते हो, साथ में स्केल मॉडल भी बोल सकते हो क्योंकि इसके डोर्स वगैरह ओपन हो जाते हैं। ये एक फोर्ड 350 आरसी ट्रक है, देख सकते हो पिकअप ट्रक जैसा दिखाई दे रहा है और ये भी official licensed Ford RC car है। ये तो आपको पता होगा इस मेरी कितनी ज्यादा फेवरेट कार है, ये है जीप Wrangler. तो चलो गाइस, आज की वीडियो में सबसे पहले इसको मैं अनबॉक्स करने वाला हूं, फिर देखते हैं ये कार कितनी ज्यादा पावरफुल है। चलो, जो मॉडल है ना यार, एकदम लेटेस्ट न्यू जनरेशन वाली आरसी कार है ये। यहाँ पे इसके मेन फीचर्स है कंप्लीटली मेटल कार बॉडी है ये, यानी कि इसकी जो बॉडी है कंप्लीटली मेटल की बनाई गई है। आरटीआर है, रियलिस्टिक कार लाइट्स है, फुल्ली प्रोपोर्शनल स्टीयरिंग है, 4 व्हील ड्राइव भी है और ये कार छोटे बच्चों के लिए बिल्कुल भी नहीं है। एज 14+ क्लियरली यहाँ पे लिखा हुआ है। चलो फटाफट से बॉक्स को मैं यहाँ से ओपन करूंगा। गाइस, आपने अभी तक इस वीडियो पर लाइक नहीं किया तो जरूर से लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा देना और ऑल नोटिफिकेशंस को भी जरूर से ऑन कर देना। गाइस, यहां से ऊपर की तरफ मिली है मेरे को इसकी यूजर गाइड, काफी मोटी बुक दी गई है। यहाँ पे है इसका रिमोट कंट्रोलर, काफी यूनिक सा रिमोट है, इसका स्टाइल बहुत ही डिफरेंट है। स्टीयरिंग है, ऊपर की तरफ दो नॉब्स है और एक ऑन ऑफ स्विच यहाँ पे देखने को मिलेगा। ओवरऑल रिमोट की क्वालिटी और रिमोट दिखने में भी बहुत ही अच्छा मेरे को लग रहा है। ये इसकी रिचार्जेबल बैटरी है। बैटरी दिखने में छोटी लग रही होगी गाइस, पर ये बहुत ज्यादा पावरफुल होती है। अगर आप इसको एक बार चार्ज करोगे ना, ये कार को आप तकरीबन 1 घंटे तक चला सकते हो। अब दिखाता हूं मैं कार को। यार सच में ये बहुत ज्यादा भारी भरकम है। ओ my God, सामने डिफेंडर की ब्रांडिंग आपको दिख रही होगी। अगर आप इसको रियल वाली डिफेंडर के साइड में रखोगे ना गाइस, आप पहचान नहीं सकोगे कि रियल डिफेंडर कौन सी है और आरसी मॉडल कौन सा है। ओ my God, ऊपर की तरफ यहाँ पे रूफ भी दी गई है इसके अंदर। और एक चीज ये देख लो गाइस, यहाँ पे इसका फ्यूल टैंक होता है और इसके अंदर बहुत सारे इसके इक्विपमेंट्स भी लगे हैं। इसके डोर्स ओपन होते होंगे। अरे यार सच में भाई ओपन हो रहे हैं, देख सकते हो। पीछे का डोर भी एक बार चेक कर लेते हैं, ये खुलता है या फिर नहीं। मेरे को नहीं लगता गाइस ये खुलेगा क्योंकि यहाँ से ये पैक मेरे को लग रहा है। ओ भाई ये देख लो, पीछे का डोर भी इसका ओपन हो रहा है और ये डोर्स की क्वालिटी काफी ज्यादा मजबूत है। कंप्लीटली मेटल की बॉडी के साथ आता है, इस वजह से इसका वेट काफी ज्यादा दिया गया है। ऊपर रूफ के ऊपर चढ़ने के लिए यहाँ पे आपको स्टेप्स वगैरह भी देखने को मिलेंगे और ये स्टेप्स आप इस तरीके से ओपन और क्लोज भी कर सकते हो। ऊपर यहाँ पे कैरी करने के लिए एक बड़ा सा रूफ भी देखने को मिलेगा। पीछे एक्स्ट्रा व्हील है, डिक्की भी इसकी खुल जाती है भाई साहब, ये देख रहे हो। यहाँ पे इसका ऑन ऑफ स्विच देखने को मिलेगा, यहाँ पे हम लोगों को इसकी बैटरी लगानी पड़ती है। तो ओवरऑल कार दिखने में बहुत ज्यादा मस्त है, व्हील्स बहुत अच्छी क्वालिटी के हैं, ऑफ रोड वाले व्हील्स मेरे को ये लग रहे हैं। सस्पेंशन सामने भी है, पीछे भी है, फुल्ली प्रोपोर्शनल स्टीयरिंग इसके अंदर दी गई है। ये इसका शाफ्ट है, शाफ्ट कंप्लीटली कॉपर का बना हुआ। और इसके साथ क्या क्या चीजें मिली है ये देख लेते हैं। यहाँ पे इसके कुछ अटैचमेंट्स दिए गए हैं, एक स्पैनर है व्हील्स खोलने के लिए, साथ में एक चार्जर भी दिया गया ये बैटरी को चार्ज करने के लिए। अब मैं अनबॉक्स करने वाला हूं Ford F350 super duty platinum pickup truck को। यहां से बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। ये देखो गाइस, दिखने में ये कार भी बहुत ज्यादा रियल फोर्ड पिकअप ट्रक जैसी दिखाई दे रही है। यहाँ से मैंने इसको ओपन कर लिया है क्योंकि ये ऑफिशियल लाइसेंस्ड आरसी कार है। ओ my God, colour इसका देखो यार कितना ज्यादा कमाल का दिख रहा है। सामने कंप्लीटली क्रोम का यूज किया गया है इसकी ग्रिल को बनाने के लिए। यहाँ पे फोर्ड की ब्रांडिंग है, हेडलाइट है, यहाँ पे सुपर ड्यूटी की ब्रांडिंग आपको देखने को मिलेगी। बाकी इसके डोर्स ओपन नहीं हो रहे हैं यार। अब इसका रिमोट भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे है दोस्तों इसका रिमोट कंट्रोलर, ये रहा। एकदम सिंपल सा रिमोट देखने को मिलता है इसके साथ। इसकी बिल्ड क्वालिटी सच बताऊं तो मेरे को उतनी अच्छी लगी नहीं यार। इसको मैंने शायद 1500 रुपीस में खरीदा था, लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, इसका भी और इसका भी, आप चाहे तो खरीद सकते हो। अब देखो गाइस, इन दोनों के बीच में मैं आपको कंपैरिजन करके बताऊं तो नो डाउट ये जीप Wrangler इससे थोड़ी सी ज्यादा बड़ी लग रही है। ये हर एक टेरेन में प्रॉपर तरीके से चल जाती है क्योंकि इसके अंदर काफी बड़े व्हील्स दिए गए। बाकी इसकी कंपैरिजन मैं आप डिफेंडर के साथ करके बताऊं तो देखो जिमनी भी डिफेंडर से काफी <laughs> ज्यादा बड़े साइज की आपको लगेगी। यहां से मैं इसको ओपन कर देता हूं। अरे यार ये खोलने में काफी ज्यादा दिक्कत होती है। ये ओपन हो चुका है। यहाँ पे इसकी स्टीयरिंग, पीछे का डोर भी ओपन हो जाता है। यहाँ पे इसके अंदर बहुत सारी चीजें दी गई है। यहाँ पे आप इसका बैटरी पैक लगा सकते हो। यहाँ से स्मोक भी निकलने लगता है ये वाले मॉडल के अंदर। चलो दोस्तों अभी चलते हैं बाहर, फटाफट से कराते हैं इन सभी के बीच में फाइट, देखते हैं आज लैंड रोवर defender को कौन हराता है। सभी कार्स को मैंने साइड बाय साइड रख दिया है। खास तौर पे लैंड रोवर defender और सुजुकी जिमनी बहुत ज्यादा रियलिस्टिक कार जैसी दिखाई दे रही है। फोर्ड पिकअप ट्रक को आप बिल्कुल भी कम मत समझना। इसका कलर देखो यार कितना ज्यादा कमाल का है। डिफेंडर के पीछे का सस्पेंशन और सामने का सस्पेंशन एकदम मक्खन की तरह दिया गया है। मेरे को नहीं लगा था कि इसका सस्पेंशन इतना ज्यादा कमाल का होगा। साथ में इसकी हेडलाइट और इंडिकेटर भी आप देख सकते हो। अभी यहाँ पे मैं थोड़ा अंधेरा करके आपको दिखा देता हूँ। ओ my God, headlight बहुत ज्यादा कमाल की दिखाई दे रही है। साथ में इसके अंदर इंडिकेटर भी काम कर रहे हैं, फोग लैंप्स भी काम कर रहे हैं। जैसे मैं स्टीयरिंग को दो बार टर्न करता हूं तो इसका हैजार्ड लैंप भी ऑन हो जाता है और ब्रेक लगाने पे पीछे की टेल लाइट भी काम करती है। इंजन बे के अंदर बिल्कुल इंजन जैसा डिजाइन दिया गया है। पीछे की टेल लाइट भी काम कर रही है, पीछे के इंडिकेटर्स भी काम कर रहे हैं। नो डाउट ये कार दिखने में तो बहुत ज्यादा शानदार है। एक बार इसको चला के भी दिखा देता हूं, बहुत ज्यादा स्मूथली चल रही है, जैसे कि रियल लैंड रोवर defender चलती है वैसे ही चल रही है। साथ में इसके अलॉय व्हील्स भी देखो क्या ही शानदार, क्या ही कमाल के दिखाई दे रहे हैं। सच में गाइस मेरे को तो मजा आ गया। अब इसकी ऑफ रोड टेस्टिंग करते हैं। इसके सामने काफी बड़ा ऑब्स्टिकल आ चुका है, देखते हैं ये ऊपर चढ़ पाएगी या फिर नहीं। ओ भाई साहब देख रहे हो गाइस, एक बार में ही यहाँ से ये चढ़ के उतर चुकी है, तो मेरे को लगता है ये कहीं पे भी चढ़ सकती है। और भी बहुत खतरनाक वाला टेस्ट मैं करने वाला हूँ। देखो गाइस यहाँ से ये ऊपर चढ़ के जा पाएगी या फिर नहीं, देख लेते हैं। आराम से चढ़ गई यार, ये देखो ऊपर चढ़ के यहाँ से जंप करने ही वाली थी, पर थोड़ा सा बैलेंस खराब होने के कारण यहाँ पे ये पलट गई है। मेरे को नहीं लगा था गाइस ये कार इतनी कमाल की है। अब मैं फोर्ड पिकअप ट्रक को चलाने वाला हूँ। नो डाउट ये बहुत ज्यादा स्पीड से चल रहा है, पर इसका टर्निंग रेडियस कुछ ज्यादा ही मेरे को लग रहा है, पर इसका ब्रेकिंग सिस्टम बहुत ही यूनिक है। अब इसके सामने आ चुकी है बहुत बड़ी क्लाइंबिंग। यहाँ पे इसका सरफेस काफी ज्यादा स्मूथ है। देखते हैं फोर्ड पिकअप ट्रक ऊपर चढ़ पाएगा या फिर नहीं। ये सामने के व्हील्स तो काफी आराम से चढ़ गए थे, पर पीछे के व्हील्स बहुत ज्यादा स्लिप कर रहे हैं। तो अब एक बार LandRover defender को ऊपर चढ़ा के देखते हैं। यार ये तो बहुत ज्यादा स्मूथली इतनी ऊपर चढ़ चुका है। अब एक बार इसको नीचे उतार के भी देखते हैं। ओ my God, देख रहे हो इस कितनी आराम से ये नीचे भी उतर के आ रहा है, क्योंकि इसके अंदर हिल क्लाइंबिंग के साथ साथ हिल डिसेंट सिस्टम भी लगा हुआ है। मेरे को नहीं लगा था कि ये कार इतनी आराम से ऊपर भी चढ़ेगी और नीचे भी उतर के आएगी। मजा आ गया गाइस इसको चला के। अब सेम टेस्ट छोटा हाथी मिनी वर्जन के साथ करके देखते हैं। अब इसको थोड़ा सा मैं पीछे लेके जाके ऊपर चढ़ाने की कोशिश करूंगा। ये आधे रास्ते तक तो चढ़ गया था, पर ये सिर्फ टू व्हील ड्राइव होने के कारण इससे ज्यादा ऊपर नहीं चढ़ पा रहा है। अब जीप Wrangler के साथ भी सेम टेस्ट में करके देखने वाला हूं। देखते हैं ये कितनी स्मूथली ऊपर चढ़ेगी। ओ भाई ये तो काफी आराम से ऊपर चढ़ गई है। अब इसको नीचे भी उतार के देखते हैं। अरे यार इसके अंदर हिल डिसेंट सिस्टम नहीं लगा है। देखो चढ़ने में तो एक नंबर है, पर जब मैं इसको उतार रहा हूं तो ये इस तरीके से पलट रही है बार बार। ओके, अब जिमनी को मैं चढ़ाने वाला हूं। जिमनी भी नो डाउट बहुत आराम से इतनी ऊपर चढ़ चुकी है। अब इसको नीचे उतार के देखते हैं। ओ गाइस इसके अंदर भी हिल डिसेंट है यार, इस वजह से ये कार भी बहुत आराम से नीचे उतर के आ चुकी है। क्लियरली यहाँ पे विनर जिमनी और अपनी डिफेंडर है। ये कार भी फुल्ली प्रोपोर्शनल के साथ साथ डाई कास्ट मॉडल भी है। देखो गाइस कितनी स्मूथली ये चल रही है, दिखने में बिल्कुल एक रियल जिमनी जैसी ये दिखाई देती है। अब इनके दोनों के बीच में हेडलाइट टेस्ट में करने वाला हूं। यार इसकी हेडलाइट तो डिफेंडर से भी ज्यादा पावरफुल मेरे को लग रही है। साथ में देखो इसके साइड मिरर्स के अंदर इंडिकेटर भी आ रहे हैं और इसकी जो फॉग लैंप्स है इसको मैं यहाँ से कंट्रोल कर सकता हूं, इसकी रोशनी बढ़ा भी सकता हूं और इसकी जो ब्राइटनेस है इसको कम ज्यादा यहां से इजीली कर पा रहा हूं। तो क्लियरली यहाँ पे लाइट के मामले में डिफेंडर से ज्यादा तगड़ी मेरे को ये जिमनी लग रही है। इसके पीछे के टेल लाइट भी देखो यार कितने ज्यादा ब्राइट है और इसकी टेल लाइट के अंदर इंडिकेटर भी दिए गए और साथ में पार्किंग लाइट्स भी दी गई है। अब दोस्तों ये दोनों कार्स के बीच में मैं रेस लगाने वाला हूं, देखते हैं दोनों में से कौन जीतता है। यहाँ पे पहले डिफेंडर आगे निकल गई थी, पर जिमनी इससे ज्यादा तेज मेरे को लग रही है। फटाफट दोनों को मैंने टर्न करा लिया है। जिमनी थोड़ा सा पीछे होने लगी है क्योंकि डिफेंडर की स्पीड धीरे धीरे बढ़ने लगी है और क्लियरली यहाँ पे LandRover defender ने रेस में हरा दिया है सुजुकी जिमनी को। अब LandRover defender की रेस होगी जीप Wrangler के साथ। जीप Wrangler काफी ज्यादा तेज है यार, ये बहुत ज्यादा आगे निकल चुकी है। फर्स्ट राउंड में दोनों को मैंने टर्न करा लिया है। जीप Wrangler अभी भी आगे थी, पर डिफेंडर अब थोड़ा सा आगे निकल गई है, defender वापस से जीत चुकी है रेस में। लैंड रोवर defender की रेस होगी फोर्ड पिकअप ट्रक के साथ। मेरे को लगा था कि यहाँ पे भी लैंड रोवर defender जीत जाएगी, पर फोर्ड पिकअप ट्रक की स्पीड बहुत ज्यादा यार, इसने तो बहुत ज्यादा डिस्टेंस है defender को हरा दिया है रेस में। अब रेस होगी Ford pickup truck versus Chota Hathi pickup truck के बीच में। देखते हैं इन दोनों में से कौन जीतता है। छोटा हाथी पिकअप ट्रक पहले तो आगे निकल गया था, पर फोर्ड ने इसको ओवरटेक भी कर दिया था। वापस से यहाँ पे छोटा हाथी पिकअप ट्रक बहुत ज्यादा आगे निकल चुका। अब ये है मेरी फेलोनी ब्लैक बीस्ट। आपको पता होगा ये कितनी ज्यादा भारी भरकम है और ये कितनी ज्यादा बड़े साइज की कार है। इसके सामने लैंड रोवर defender देखो गाइस कितनी ज्यादा छोटी नजर आ रही है। अब देखते हैं ये कार को कौन सी कार खींच पाएगी। सबसे पहले मैंने जीप Wrangler के साथ टेस्ट करके देखा है। यहाँ पे जीप Wrangler की तो हवा टाइट हो गई यार फेलोनी को खींचते खींचते, देखो ये बिल्कुल भी नहीं खींच पा रही थी। फिर मैंने फोर्ड पिकअप ट्रक के साथ भी सेम टेस्ट करके देखा है, फोर्ड पिकअप ट्रक भी इसको बिल्कुल भी खींच नहीं पा रही थी। इसके व्हील्स तो यार यहाँ पे जलने भी लगे थे ड्रिफ्ट होने के कारण, तो इसको भी हटाते हैं। अब लेके आते हैं दूसरी कार को। यहाँ पे अब मैंने बांध दिया है लैंड रोवर defender को। देखते हैं इस क्या ये इतनी भारी भरकम कार को खींच पाएगी या फिर नहीं। मेरे को लगा कि ये नहीं खींच पाएगी, पर यार इतनी भारी भरकम ब्लैक बीस्ट फेलोनी को ही खींचना चालू कर दिया है। मेरे को तो गाइस अभी तक यकीन नहीं हो रहा है कि लैंड रोवर defender इतनी छोटी होने के बावजूद इतनी पावरफुल ऐसे कैसे है। No doubt land rover defender बहुत ही ज्यादा मजबूत, बहुत ज्यादा पावरफुल कार है। अब इसकी फाइट होगी छोटा हाथी पिकअप ट्रक के साथ। इसने तो यार चुटकी बजाते ही छोटा हाथी पिकअप ट्रक को पीछे ढकेल के रख दिया है। ओ my God, ये इतनी ज्यादा पावरफुल होगी मैंने बिल्कुल भी नहीं सोचा था। अब इसकी फाइट होगी फोर्ड पिकअप ट्रक के साथ। फोर्ड पिकअप ट्रक बहुत ज्यादा फास्ट और बहुत ज्यादा पावरफुल था, पर अब देखो लैंड रोवर defender ने इसको काफी आसानी से पीछे ढकेल दिया है और बहुत स्मूथली इसको हरा दिया है पुशबैक में। अब होगी एकदम खतरनाक वाली फाइट दोनों कार्स के बीच में, दोनों ही फोर व्हील ड्राइव है। यहाँ पे लैंड रोवर defender ने जीप Wrangler को उठा के पटक दिया है दूसरी तरफ और ये जीत चुकी है बहुत आराम से। अब मैं कराने वाला हूं टग ऑफ वॉर ये दोनों कार्स के बीच में। देखते हैं गाइस कौन जीता है। यहाँ पे भी लैंड रोवर defender भारी पड़ चुकी है सुजुकी Jimny के ऊपर। सुजुकी Jimny यहाँ पे ब्रेक्स लगा के इसको रोकने की पूरी कोशिश कर रही है, पर इसको यहाँ पे बिल्कुल भी ग्रिप नहीं मिल पा रही है। इसी बात का फायदा उठाकर defender ने इसको हरा दिया है गाइस बहुत ज्यादा आसानी से और क्लियरली आज की चैंपियन है लैंड रोवर defender. तो गाइस आप मुझे नीचे कमेंट करके बताओ इतनी ढेर सारी कार्स में से आपको सबसे अच्छी कौन सी कार लगी। चलो अभी मैं देने वाला हूँ शाउट आउट। पहला नाम है सप्तर्षि, मयंक, आर्यन, रियाज, सौरभ, किरण, शिवम, प्रीतम, जाफर, सैफ। Thank you दोस्तों इतने अच्छे कमेंट्स करने के लिए। अगर दोस्तों आपको भी चाहिए शाउट आउट तो इस वीडियो पर कर दीजिए लाइक, नीचे कर दीजिए कमेंट। बाय बाय दोस्तों।